हाँ तो मेरे प्यारे लॉलीपॉप, मैं पंकज यादव, कैसे हो आप सभी? I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से स्टडी कर रहे होंगे। इस Video में हम आपको बताने वाले हैं, यहाँ पे देख सकते हैं class 11th mat का चैप्टर 12 यानी अध्याय 12, जिसका नाम है सीमा और अवकलज, मतलब गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड। सीमा को हम गर्लफ्रेंड बोलते हैं और अवकलज को बॉयफ्रेंड हम बोलते हैं, लेकिन ये सरासर गलत है, बस मजाक। सीमा सीमा है वो, ये लिमिट सीमा है, नाम वाला सीमा नहीं है, ठीक है, और ये अवकलज है। तो सीमा के बारे में अर्थात गर्लफ्रेंड के बारे में हम Prashnawali 1.1 में पढ़ लिए थे। अब हम पढ़ेंगे बॉयफ्रेंड के बारे में, यानी Prashnawali 12.2 में पढ़ेंगे इसको, ठीक है। इससे पीछे जितने भी सारे चैप्टर है, चश्मा हटा के, है ना, हाँ, तो इससे पीछे जितने भी सारे चैप्टर उन सबको समाप्त कर दिए हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, वहां से आप लोग जाकर के देख सकते हैं, ठीक है। तो आइए एक एक चीज लेते हैं और कंसेप्ट के साथ चश्मा लगा के समझते हैं, ठीक है, बस मजाक है। तो भैया क्वेश्चन को लेने से पहले हम सूत्र को समझ लेते हैं। ये हमारे पास फॉर्मूला है, जैसे कि आप देख रहे हैं डी अपॉन डी एक्स सब में लगा होगा। ये किसको दर्शाता है? ये अवकलज को दर्शाता है कि भाई यहाँ पे जो देख रहे हैं डी बटा डी एक्स और एक्स के पावर एन बराबर सूत्र क्या होता है, एन एक्स के पावर एन माइनस वन। मतलब ये हुआ कि एक्स के पावर एन का अवकलज क्या होता है, तो आप बोलेंगे एन एक्स के पावर एन माइनस वन। ये डी बाई डी एक्स ये अवकलज को दर्शाता है, ठीक है। अच्छा, तो जैसे ही इस पर एक अगर हम क्वेश्चन दे दे तो कैसे निकालिएगा। मान लीजिए यहाँ पे डी बटे में डी एक्स है और ये एक्स के पावर एन है, तो मान लो कि एक्स के जगह पे हम आ, आ, कुछ भी रख सकते हैं, एक्स है ना, और एक एन के जगह पे हम रख देते हैं तीन। तो बताइए इसको हम कैसे तोड़ेंगे, इस पर तोड़ देंगे। तो देखिए बुआ जी, ध्यान से देखिएगा, क्या ध्यान से देखने वाली बात है कि ऊपर में n है तो ऊपर में यहाँ तीन है, इसका मतलब n जहां जहां मिलेगा वहां तीन पटक देंगे। तो n यहां मिला तो n के जगह पे तीन पटकेंगे, फिर x है तो x लिखेंगे, यहाँ पे n है तो n ऊपर लिखेंगे तो n के जगह पे क्या पटकेंगे, n के जगह पे तीन पटकेंगे और माइनस में एक है तो एक पटकेंगे। तो हमारे पास तीन और x के पावर क्या हो जाएगा, तीन में से गया तो दो। क्लियर, समझ गए ना? ये सूत्र में ऐसे आप निकाल सकते हो, ठीक है। मतलब ये हुआ कि पावर जो होता है ना वो सामने आ जाता है और x के पावर जो रहता है उसमें से एक घटा दो, यानी तीन है तो एक घटा दो, दो, बस ये है। तो ये आपने समझ लिया। अब देखिए c, c का अवकलज क्या होता है, जीरो। c क्या कांस्टेंट है, यहां पे कोई नंबर अगर रख दूं मैं, यहां पे मान लो कि d अपॉन डी एक्स और नंबर रख दूं यहां पे सात, यानी कांस्टेंट सात रख दूं, तो इसका आंसर क्या होगा, जीरो होगा। यहां पे कोई भी संख्या ले ले, सात ले ले, चाहे आठ ले ले, चाहे नौ ले, उसका रिजल्ट जीरो आएगा। क्लियर, ये आपने समझ लिया। उसी तरीके से यहाँ पे ये फॉर्मूला है, सबको बढ़िया से ध्यान से रख लेना, ये सब यूज होने वाले हैं, ठीक है, और हम इसको यूज करेंगे बढ़िया से। तो अच्छा, अभी लगता होगा कि ये तो माथा के दर्द हमरा सर जी दे रहे हैं याद करने के लिए, इतना फॉर्मूला है, इधर देख लो ये भी फॉर्मूला है, है ना, कि भाई साइन इनवर्स का फॉर्मूला ये है, एक बटे में अंडर रूट एक माइनस एक्स स्क्वायर, है ना, ये सब देख सकते हैं, कॉस इनवर्स का ये फॉर्मूला है। तो माथा के दर्द लग रहा होगा ना, लेकिन इसको याद करना है। लेकिन अगर आपको थोड़ा आसान लगे कि सर काहे ला इतना दे रहे हैं बोझ, भारी लग रहा है, गिरिए जाएंगे, तो बउआ रे आप अभी नहीं याद कीजिए, कोई दिक्कत नहीं। जब हम क्वेश्चन बनाएंगे और क्वेश्चन जब बनाते समय हमको फॉर्मूला मांगेगा, वो हम वहां पे रखेंगे तो वहां पे याद करेगा ना कि हाँ ये फॉर्मूला से ही क्वेश्चन बन रहा है, तो वहां पे मनो लगेगा। तो आइए हम क्या करते हैं, क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं अब चश्मा हटा के। तो ले भैया, अच्छा एक और चीज है, प्रथम सिद्धांत का जब फॉर्मूला, प्रथम सिद्धांत का फॉर्मूला क्या होता है, तो आप देख सकते हैं एफ डैश एक्स बराबर क्या होता है, limit h tends to zero f into x plus h minus f x बट्टे में एच। इस पर फॉर्मूला, ये जो फॉर्मूला है ना, इस पर क्वेश्चन बनेगा, क्वेश्चन दे देगा, कहेगा कि प्रथम सिद्धांत से इसको ज्ञात कीजिए, हल कीजिए, है ना, तो उस स्थिति में ये फॉर्मूला हम यूज करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। ये क्वेश्चन कहता है x बराबर दस पर एक्स स्क्वायर माइनस दो का अवकलज ज्ञात कीजिए। तो हमें अवकलज पहले ज्ञात करना होगा। डायरेक्ट x बराबर दस इसमें वैल्यू पुट नहीं कर दीजिएगा, पहले अवकलज करेंगे। तो आइए हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम मान लेंगे ये जो हमारे पास फंक्शन दिए गए वो मान लेंगे कि माना, माना फंक्शन x बराबर x बराबर हम मान लिए एक्स स्क्वायर और माइनस के दो, ये मैंने मान लिया, क्लियर, कोई दिक्कत। अब इसका अवकलज ज्ञात करना यानी d upon D x, है ना, और किसका अवकलज, तो एफ एक्स का हमें अवकलज ज्ञात करके बताना है कि क्या होगा भैया। तो आइए, क्या दिक्कत है, निकाल लेंगे। कैसे निकालेंगे मेरे भाई, देखो d upon D x और एफ एक्स, एफ एक्स की वैल्यू क्या है, हमने क्या माना एफ एक्स बराबर ये माना है ये, तो हम लिख देंगे यहां पे क्या, एक्स स्क्वायर और माइनस के दो, हमने लिख दिया। अब इसको लिखने का तरीका क्या है कि d बटे डी एक्स एक बार एक्स स्क्वायर के साथ लिख दो और d बटे डी एक्स एक बार दो के साथ लिख दो, क्लियर। तो हम यहां पे लिख देते हैं, कैसे लिखेंगे, d upon D x जो है वो किसके साथ लिख देंगे, तो एक्स स्क्वायर के साथ लिख देंगे। तो ये मैंने लिख दिया, माइनस तो माइनस, और d upon d x, d upon d x किसके साथ लिख देंगे, तो ये हम दो के साथ लिख देंगे, तो हमने दो के साथ लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं ना दिक्कत मेरे भाई। अब ये हमारे पास आ गया। अब देखिए बउआ जी, ई जो है d upon D x और x के पावर दो, ये x के पावर दो, ये फॉर्मूला आप देखिए, इस फॉर्मूला को जरा ध्यान से देखिए, इसी फॉर्मूला पे ये टूटेगा। कैसे टूटेगा वो ध्यान से देखिए, कैसे टूटेगा बुआ जी, देखते रहिए ध्यान से। फॉर्मूला हमारे पास क्या है, d upon D x, और देखिए इसको हम क्या करते हैं, इधर खसका के लाते हैं, तो इधर आ, अब यहाँ पे समझाएंगे इस फॉर्मूला पर, देखो कैसे। देखो बुआ, d upon D x और x के पावर n, तो उसी तरीके से d upon D x और x के पावर दो है, मतलब n की वैल्यू हमारे पास क्या आ रही है, दो आ रही है, n की वैल्यू दो आ रही है। तो इस इसका इसके बराबर ये जो सूत्र है इसके बराबर क्या होता है, ये होता है ना, तो इसी पे हम तोड़ देंगे इसको। तो आइए तोड़ देते हैं, क्या दिया गया है, n पहले दिया गया है, तो n के जगह पे क्या है, मिला सकते हैं, n के जगह पे दो है, तो पहले n है क्योंकि ये फॉर्मूला है, इसी बराबर नहीं ये होता है। तो इतना के रूप में आप देख रहे हैं ये है, तो हमें इतना लाना है। तो आइए आसानी से लिख देते हैं, n के जगह पे ध्यान रखना क्या देना है, दो, तो बराबर में n, तो मतलब देना है आपको दो, हमने दो रख दिया। अभी x है तो x लिखेंगे, उसके बाद n minus one, तो n के जगह पे क्या करेंगे, दो लिखेंगे, n के जगह पे दो और दो में से एक जाएगा तो कितना, एक होगा, तो पावर में एक हम यहाँ पे लिख सकते हैं या नहीं लिख सकते, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और ये माइनस, तो माइनस, अच्छा अब बउआ जी d upon D x और कोष्ट में है दो, मतलब ये क्या है, c के स्थान पे कांस्टेंट हमने समझाया था आपको, है ना, तो d upon D x और कांस्टेंट यानी c, यहाँ पे कुछ भी संख्या हो सकता है, पांच हो सकता है, छह हो सकता है, सात हो सकता है, तो उसका रिजल्ट क्या होगा, जीरो। इसका मतलब d upon D x और दो का अवकलज मतलब कांस्टेंट है वो, तो इसका रिजल्ट क्या आएगा, पूरे का जीरो, तो हमने जीरो रख दिया। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। तो यानी ये हमारे पास क्या आ जाएगा, दो एक्स आ जाएगा, ये आ गया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अब तू उधर जाओ, उधर चला गया, सूत्र का काम हो जाता है तो लात मार के भगा देते हैं, है ना, वही नहीं कहते अपना काम बनता भाड़ में जाए जनता, कोई बात नहीं, ये सब बोला जाता है, उसे नहीं बोलना है। अब हम करेंगे प्रश्न से, प्रश्न से, प्रश्न से क्या होगा सर, तो देखिए बुआ जी, ये टू एक्स आया है और कहता है x बराबर जीरो दस पर, तो x के जगह पे आप दस फिट कर देंगे, तो क्या दिक्कत है, टू एक्स निकला था, टू एक्स निकला था ना, इसमें हम दस रख देंगे, दो और गुने में x के जगह पे दस, तो हमारे पास दस दूना बीस। लो भैया ओम फो आंसर आ गई हो, ठीक है, एकदम सिंपल है, मैंने सॉल्व कर दिया, ठीक है। आइए अब हम क्या करते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ये, x बराबर एक पर x का अवकलज ज्ञात कीजिए। तो हम पहले क्या करेंगे, x बराबर एक पर कहता है x का अवकलज ज्ञात कीजिए, तो पहले मान लेंगे, लिखेंगे कि माना माना फंक्शन x बराबर हमने x लिख दिया, है ना, और x बराबर वन पर अवकलज ज्ञात करना है तो पहले x का अवकलज करना होगा। तो कैसे ज्ञात करेंगे, d अपॉन डी एक्स और एफ एक्स का अवकलज हमें ज्ञात करना है। कैसे ज्ञात कर सकते हैं, ध्यान से देखना। d बटे में डी एक्स। अब देखो मेरे भाई, यहां पे क्या है, ये एफ एक्स है और एफ एक्स की वैल्यू क्या है, x मैंने माना तो वो एक रख देंगे, एफ एक्स की जगह पे x, तो हमने x रख दिया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। इसके पावर में क्या छिपा रहता है, एक तो छिपा ही रहता है, छिपा रहता है कि नहीं छिपा रहता है, सब जानता है कि हाँ भाई छिपा रहता है। तो अब देखिए गौर से ध्यान से, ये फॉर्मूला ध्यान से ये देखो, देखो d upon d x, d upon d x है, x के पावर n, यहाँ x के पावर एक है, मतलब n के जगह पे क्या आ रहा है भाई, एक आ रहा है, है कि नहीं। तो हम यहाँ पे n के जगह पे यहाँ पे एक रखेंगे तो सूत्र में जब तोड़ते हैं तो ये आता है, तो इस इतना के बराबर लिखना होगा। तो आइए इसको हम लिखते हैं, क्या है सूत्र, n दिया गया पहले तो n के जगह पे वन लिखेंगे, हमने वन लिख दिया है ना, और गुने में x के पावर, x के पावर n माइनस वन है, तो n माइनस वन, तो n के जगह पे क्या लिखेंगे, एक और माइनस में एक, तो हमारे पास क्या आएगा, एक गुने x के पावर जीरो, ये आ गया। कोई दिक्कत नहीं दिक्कत मेरे भाई, बहुत सिंपल है, एकदम सिंपल वे में मैं, मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है। अब ये आ गया हमारे पास। अब देखो हमें कहता है कि x के जगह पे वन रखने के लिए, क्या कहता है, x के जगह पे वन रखने के लिए, ये कह रहा है ना, तो यहां पे लिखेंगे प्रश्न से, प्रश्न से हमने लिखा प्रश्न से। अब वन और गुने में x के जगह पे लिखेंगे वन और पावर में जीरो, ठीक है, ये आ गया। अब यहां से क्या करेंगे मेरे भाई, है ना, वन और गुने में, देखो भाई दुनिया की कोई भी संख्या हो, अगर पावर में जीरो आ गया ना तो रिजल्ट उसका एक बनता है। तो एक के पावर में जीरो है, इसका मतलब रिजल्ट एक के आएगा। एक से एक में गुना करेंगे तो एक एक हमारे पास आंसर निकल के आ गया। कोई दिक्कत, हवट खुजली नहीं ना, नहीं होना चाहिए मेरे भाई। तो आपने दूसरे प्रश्न को भी बेहतरीन तरीके से सॉल्व कर लिया। आइए अब हम क्या करते हैं, तीसरा प्रश्न लेते हैं। अब इस प्रश्न को ज्ञात करना है, x बराबर हंड्रेड पर निन्यानवे एक्स का अवकलज ज्ञात कीजिए। हमें ये ज्ञात करना है, कोई दिक्कत नहीं, पहले मान लेंगे, लिखेंगे क्या, माना, माना एफ एक्स बराबर निन्यानवे एक्स, हमने मान लिया। अब हमें ज्ञात करना है इसका अवकलज, तो कैसे ज्ञात कर सकते हैं, d अपॉन डी एक्स और एफ एक्स का हमें अवकलज ज्ञात करना है, है ना। तो कैसे ज्ञात कर सकते हैं, लिख सकते हैं डी अपॉन डी एक्स। अब एफ एक्स के जगह पे क्या लिखेंगे, निन्यानवे एक्स लिखेंगे। ये मैंने लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अब देखो कांस्टेंट यहाँ पे क्या है हमारे पास, कांस्टेंट हमारे पास निन्यानवे है, और कांस्टेंट जो होता है ना, हमने पीछे वाली प्रश्नावली में समझाया था कि जो कांस्टेंट होता है वो पहले लिखा जाता है, तो निन्यानवे को हम पहले लिख सकते हैं यहाँ पे निन्यानवे पहले। अब उसके बाद डी अपॉन डी एक्स है ना, और बच जाएगा एक्स अंदर में, ठीक है। अब यहाँ पे गौर करो, गौर क्या करो, यहाँ पे इसके पावर एक छिपा रहता है, तो अब देखिए इस फॉर्मूला, देखिए फॉर्मूला को याद कर लीजिए, बड़ा काम का है, है ना। अब देखो इस फॉर्मूला पे समझो, डी अपॉन डी एक्स है तो डी अपॉन डी एक्स है, एक्स के पावर एन है तो यहाँ एक्स के पावर एक है, मतलब एन के जगह पे, मतलब क्या हुआ मेरे भाई कि एन के जगह पे एक है यहाँ पे, है कि नहीं। तो हम एन के जगह पे एक रखेंगे तो यहाँ पर आप फिट करो, सूत्र तो ये होता है, तो लिखेंगे एन के जगह पे क्या लिखेंगे, पहले ये निन्यानवे है तो निन्यानवे लिख दो। अब हम क्या करते भाई, एन के जगह पे क्या लिखेंगे, और वही एक, एक लिखेंगे, गुने में x के पावर एन माइनस वन, तो x के पावर क्या है हमारे पास, x के पावर एन माइनस वन, तो n के जगह पे वन और माइनस में वन, यही ना होगा। तो हमारे पास अब क्या हो जाएगा, तू उधर खसक मेरे भाई, है ना। अब आ जाओ इधर सॉल्व करते हैं। देखो मेरे भाई निन्यानवे है ना, अब देखो लिखेंगे क्या, वन और गुने में x के पावर क्या हो जाएगा, जीरो, हमने जीरो रख दिया। अब लिखेंगे प्रश्न से, प्रश्न से, ठीक है, प्रश्न से। अब देखो मेरे भाई क्या करेंगे, निन्यानवे ओके, और मल्टीप्लाई कर देंगे गुने में, गुना ही रहता है या ब्रैकेट ले लो, क्या दिक्कत है, ये मैंने लिया। अब देखो वन और गुने में x, x के मान कितना रखना है, एक सौ, तो सौ का मान रख देंगे x के जगह पे सौ और पावर में जीरो है तो जीरो। अब आपको पता होना चाहिए कि निन्यानवे और गुने में देखो पावर में जीरो, दुनिया की किसी भी संख्या यानी कितना भी बड़ा संख्या और पावर में जीरो है ना तो उसका रिजल्ट एक आता है। तो आप लिख सकते एक गुने में इसका एक, सबको गुना करेंगे तो कितना आएगा मेरे भाई, निन्यानवे ही आंसर आएगा। तो ये हमारे पास आंसर निकल के आ गया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। तो आपने तीसरा प्रश्न को बेहतरीन तरीके से सॉल्व कर लिया। अब हम क्या करेंगे मेरे भाई, चौथा लेंगे। तो आइए हम क्या करते हैं, चौथा लेते हैं। यहां पे देख सकते हैं प्रश्न क्रमांक चार क्या कहता है कि प्रथम सिद्धांत से निम्नलिखित फलनों के अवकलज ज्ञात कीजिए। अब प्रथम सिद्धांत से, तो प्रथम सिद्धांत का हमने आपको फॉर्मूला भी बता दिया था कि कैसे सॉल्व करेंगे। तो आइए इसके पहला प्रश्न ले लेते हैं।
यहाँ पे पहला प्रश्न को सॉल्व करेंगे और इसके अवकलज ज्ञात करना है प्रथम सिद्धांत से। तो प्रथम सिद्धांत से यहाँ पे देख सकती है हमारे पास सूत्र होता है, एफ डैश एक्स बराबर क्या होता है, limits h tends to zero f into x plus h minus f x बटे में एच, ये फॉर्मूला होता है। और इसी पे हम क्या करेंगे, इसको हम सॉल्व कर लेंगे। तो हम पहले क्या करेंगे, इसको मान लेंगे कि माना, माना एफ एक्स, माना एफ एक्स बराबर क्या लिखेंगे, एक्स के पावर तीन और माइनस के ट्वेंटी सेवन, हमने मान लिया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अब यहाँ पे प्रथम सिद्धांत से लिखेंगे, प्रथम, प्रथम सिद्धांत से, सिद्धांत से। तो प्रथम सिद्धांत का फॉर्मूला क्या होता है मेरे भाई, तू आ जा इधर, आ जा मेरे भाई, ये फॉर्मूला है, इसी फॉर्मूला पे हम क्या करेंगे मेरे भाई, फिट करेंगे। कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अब तू मिट जा, चलो तो कैसे हम फिट करेंगे यहाँ पे देख सकते हैं, लिखेंगे limits h tends to zero, हमने ये लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अब यहाँ पे क्या कहता है एफ, अच्छा तो ये फॉर्मूला आपने लिख दिया ना, यहां पे ध्यान रखना कि x प्लस एच को आपको मान लेना है x, ये पूरा समझो कि x है, x प्लस एच। तो आप देखेंगे इसमें वैल्यू पुट करेंगे, किसमें, इसमें, ये x के पावर तीन है, क्योंकि हम फंक्शन क्या माने हैं, फंक्शन जो हम माने यहाँ पे देख सकते हो मेरे भाई, क्या माने हैं, ये माने x के पावर तीन और माइनस के सत्ताईस है, तो ये पूरे को आपको मान लेना x, तो x के जगह पे हमको रख देना x प्लस एच, यानी पूरे को x प्लस एच को मान लेना है पूरे को x, ठीक है। तो जहां जहां x मिलेंगे वहां वहां x प्लस एच डालेंगे। तो आप देखिए इसमें x के पावर तीन माइनस ट्वेंटी सेवन ये फंक्शन हम माने हैं, तो x के जगह पे क्या रखेंगे, x प्लस एच, तो हम रख देंगे। आइए x और प्लस में h रख दिया इस x के जगह पे, पावर में तीन है तो यहां भी पावर तीन कर दो, हमने रख दिया। अब ये देखो माइनस है तो माइनस करो, है ना। उसके बाद कितना है मेरे भाई, ट्वेंटी सेवन है तो ट्वेंटी सेवन करो, हमने ट्वेंटी सेवन कर दिया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अब देखो माइनस का, ये माइनस का तो माइनस का एफ एक्स है तो एफ एक्स कितना है, तो आप देख सकते हो एफ एक्स हमने माना कितना, एफ एक्स यहाँ पे देख सकते हो एक्स क्यू माइनस के ट्वेंटी सेवन, यानी एक बार पूरा ये एफ एक्स के जगह पे एफ एक्स की वैल्यू क्या है, पूरा एक्स के पावर तीन माइनस ट्वेंटी सेवन, तो हम रख देंगे एक्स के पावर तीन माइनस में ट्वेंटी सेवन, ये मैंने यहाँ पे रख दिया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत, ये मैंने कर दिया। और बटा में एच है तो एच हम रख देते हैं, क्या दिक्कत है, हमने एच रख दिया। अब क्या करेंगे, इसको खोल देंगे इसको, चलो limits H tends to zero हमने कर दिया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अब देखो ए प्लस बी के होल क्यूब पे गया तो ए प्लस बी का होल क्यूब क्या होता है मेरे भाई, वो होता है ए क्यूब, मतलब क्या लिखेंगे x के पावर तीन यानी ए क्यूब ये हो गया, प्लस में बी क्यूब यानी h के पावर तीन ये हो गया, आ plus three A square B मतलब थ्री ए स्क्वायर मतलब x का स्क्वायर और b के जगह पे क्या है h, तो हम h लिख देंगे, थ्री ए स्क्वायर बी हो गया, प्लस में थ्री ए बी स्क्वायर, तो a हमारे पास x है, हमने रख दिया थ्री ए बी स्क्वायर मतलब एच स्क्वायर, ये मैंने कर दिया। तो इसको तोड़ दिया, माइनस के ट्वेंटी सेवन है तो ट्वेंटी सेवन ये मैंने कर दिया। अब देखो x के पावर तीन माइनस के ट्वेंटी सेवन, उसको भी तोड़ दो, देखो ये माइनस है, है ना, क्या माइनस है, और ये आगे प्लस है, माइनस प्लस में गुना करेंगे तो माइनस के x के पावर तीन होगा, माइनस माइनस में गुना करेंगे तो क्या होगा प्लस के ट्वेंटी सेवन हो जाएगा। ये हमारे पास आ गया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। और बटा में लिख देंगे हम क्या, h लिख देंगे, तो हमने h लिख दिया। अब काटो जो कटने वाला है, x के पावर तीन माइनस का आई प्लस का हो गया, कट गया ये हमारे पास, माइनस के ट्वेंटी सेवन प्लस के ट्वेंटी सेवन, ये दोनों चला कट गया, तो ये हमारे पास हट गया। अब क्या बचा, अब बच गया x के पावर तीन, ये वाला पूरा बच गया, तो इसमें कॉमन नजर आ रहा है, h कॉमन ले लो, तीनों में है। तो अगर हम यहाँ पे limits h tends to zero, अगर हम इसमें कॉमन ले ले, है ना, क्या कॉमन, h ले लेते हैं कॉमन, तो क्या बचेगा, एच स्क्वायर बचेगा, क्योंकि h के पावर तीन है इसलिए एच स्क्वायर। अब प्लस में क्या बचेगा, थ्री एक्स स्क्वायर बचेगा, ये बच गया। अब हम क्या कर सकते हैं, थ्री एक्स स्क्वायर हो गया है ना, एच कॉमन लेकर के तो ये निकल गया। अब इसमें देखो, इसमें बच गया प्लस के क्या बच गया, थ्री एक्स एच स्क्वायर था, एगो एच निकल गया तो एगो एच बचेगा, हमने लिख दिया, और बटा में एच लिख दिया। अब देखो यहाँ से ई एच से ई एच कैंसिल कट गया। अब इधर हम सॉल्व करते हैं, ठीक है। देखो क्या लिखेंगे, limits h tends to zero, ये मैंने कर दिया। अब यहाँ पे देखो क्या दिया गया है मेरे भाई, अच्छा ये मैंने कर दिया, एच से एच कट गया, तो ये जो h के h tends to zero है, इसका मतलब क्या हुआ कि h जहां जहां मिले वहां जीरो पुट करना है। आपको लिमिट्स निकालना सिखाए थे हमने, ठीक है, प्रश्नावली एक, अ, बारह दशमलव एक में, ठीक है। तो h tends to zero मतलब h जहां जहां वहां जीरो रख दो, तो h स्क्वायर है तो यहाँ पे जीरो का स्क्वायर, ठीक है, प्लस में थ्री एक्स स्क्वायर, जीरो का स्क्वायर करेंगे तो जीरो ना होगा, काहे ला इसको तीर के तार बना रहे हैं, है ना, तो इसको हम लिख देंगे जीरो ही, मैंने जीरो लिख दिया।
हाँ हो गया, चलो। अच्छा ये मैंने कर दिया h square three x square है तो थ्री एक्स स्क्वायर प्लस में प्लस में थ्री एक्स और गुने में एच के जगह पे क्या रखेंगे, यहाँ पे एच है, दिख रहा है ना, एच के जगह पे जीरो लिख देंगे। और बटा में हम क्या लिखेंगे, बटा में कुछ नहीं है तो बटा में हम कुछ नहीं लिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जी फिट कर दिए हम मान, तो अब हमारे पास क्या बचेगा, जीरो कैंसिल, ई ई से गुना करेंगे तो जीरो ही हो जाएगा, क्योंकि x से थ्री एक्स में गुना करेंगे तो जीरो हो जाएगा, तब बचेगा क्या, केवल और केवल थ्री एक्स स्क्वायर। ये हमारे पास बच गया, ये हमारे पास आंसर निकल करके आ गए। कोई दिक्कत नहीं, दिक्कत कोई हौहट खुजली परेशानी नहीं ना? हेलो हेलो, चलो ठीक है। तो आइए अब हम क्या करते हैं, अगला प्रश्न लेते हैं। आइए अब हम क्या करते हैं, दूसरा प्रश्न को लेते हैं। ये हमारे पास दिए गए हैं, है ना। तो हम इसको क्या करेंगे, सबसे पहले मान लेंगे। लिखते हैं यहाँ पे माना, माना फंक्शन x बराबर क्या लिख दें, x माइनस के वन और x माइनस के यहाँ पे दो है तो दो हमने लिख दिया। अब हमें क्या करना है, प्रथम सिद्धांत से इसको हल करना है। तो लिखेंगे प्रथम सिद्धांत से, सिद्धांत से, क्लियर। हमने पीछे भी क्वेश्चन सॉल्व किया था, बिल्कुल उसी तरीके से हमें सॉल्व करना है, ठीक है। प्रथम सिद्धांत से अब लिखेंगे, बस ये फॉर्मूला है, ये पुट कर दो यहाँ पे, आ जा मेरे भाई, ये फॉर्मूला आ जाओ, ये देखो, बस निकाल देना है इस पर रख करके, क्या दिक्कत है, है ना। चलो लिखेंगे limits h tends to zero. अब देखो मेरे भाई, जो x प्लस एच देख रहे हैं ना, x प्लस एच, इस पूरे को x मान लेना है। क्या मान लेना है, ये जो आप देख रहे हैं बीच में x plus h, x plus h, इस पूरे को x मान लेना है। और जहां जहां x नजर आएगा वहां वहां x प्लस एच डालते चलना है। तो किस में, इसमें डालेंगे, फंक्शन हमने माना है ना x minus one into x minus दो, ये सब है ना, तो इसमें पुट करेंगे। यहाँ x है तो उस x के जगह पे x प्लस एच डाल देंगे, तो x प्लस के h हमने डाल दिया, कोई दिक्कत। अब माइनस के वन है तो माइनस के वन हमने डाल दिया, ओके। अब देखो इनटू में x नजर आ रहा है तो इस x के जगह पे क्या रखेंगे, x प्लस एच, तो x प्लस में h डाल दिया। अब माइनस में दो नजर आया तो माइनस में दो डाल दिया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। तो ये मैंने फिट कर दिया। अब बच गया क्या, अब बच गया माइनस के, माइनस के एफ एक्स बच गया, ये एफ एक्स बच गया, क्लियर। तो एफ एक्स के जगह पे क्या रखेंगे, एफ एक्स यानी फंक्शन हमने मान लिया था x minus one into x minus दो, ये पूरा का पूरा रख देंगे। तो आइए हम फंक्शन के जगह पे रख देते हैं, क्या रखेंगे, x माइनस के वन और क्या लिखेंगे, x माइनस के टू हमने रख दिया। कोई दिक्कत नहीं दिक्कत मेरे भाई।
क्लियर? तो ये मैंने कर दिया। ध्यान से देखना कैसे किए इस सूत्र पे। पहले ये पूरा का, अरे सॉरी, पहले ये पूरा का पूरा जो है इसमें फिट कर दिए, है ना, उसके बाद ये माइनस कर दिए, बस सिंपल, आसानी से निकल के आ गया। तो अब क्या करेंगे हम, अब लिखेंगे बटा में, बटा, अब h बच गया तो h हम लिख देंगे यहाँ पे, h मैंने लिख दिया। तो यहां से अब करना क्या है, इससे इस सब में गुना, यानी x से इस सब में गुना, फिर h से सब में गुना, फिर माइनस एक्स से सब में गुना। तो चलो हम गुना करके लिखेंगे, क्या दिक्कत है, लिखेंगे limits h tends to zero. चलिए लिखते चलते हैं। x से x में गुना किए तो एक्स स्क्वायर हुआ, ठीक है। x से प्लस h में गुना करेंगे तो प्लस का एक्स एच हुआ। अब x से माइनस दो में गुना करेंगे तो माइनस के दो एक्स होगा, हमने माइनस के दो एक्स रख दिया। अब h से इन सभी में गुना करेंगे, h से x में गुना करेंगे तो प्लस का एक्स एच होगा। अब h से h में गुना करेंगे तो प्लस के एच स्क्वायर होगा। अब h से माइनस दो में गुना करेंगे तो माइनस के दो एच होगा, ये मैंने कर दिया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अब माइनस एक से इस सब में गुना करो, देखो माइनस एक से एक्स में गुना करेंगे तो माइनस का एक्स होगा, माइनस के एक से प्लस के एच में गुना करेंगे तो माइनस का एच होगा, माइनस एक से माइनस दो में गुना करेंगे तो प्लस का दो हो जाएगा। हमने कर दिया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। तो ये पूरा गुना हमने कर दिया। अब देखो माइनस का अब इधर गुना करते हैं, इसमें हम क्या करेंगे भाई, x से इस x में गुना करेंगे, पहले गुना कर लो, x x में गुना किए तो एक्स स्क्वायर हो गया, है ना, एक्स स्क्वायर गुना हो गया। अब देखो x से दो में गुना करेंगे तो माइनस के दो एक्स हो जाएगा, हमने दो एक्स कर दिया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अब x से x में गुना किए एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स, अब माइनस एक से x में गुना करेंगे तब माइनस का क्या हो जाएगा, x हो जाएगा। माइनस एक से माइनस दो में गुना करेंगे तो प्लस का हमारे पास क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। ये मैंने कर लिया। और बटा में रख देंगे क्या, बटा में रख देंगे h, तो हमने h रख दिया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत, कोई हवट खुजली नहीं। अब यहां से कटने वाला नहीं है, जब तक इसको नहीं तोड़ेंगे, ई वाला पार्ट को, इस पार्ट को तोड़ना होगा। टूट चुका है पहले से, लेकिन आगे माइनस है ना, तो माइनस से सब में गुना करके देखो तो टूट जाएगा अभी ब्रैकेट। तो तोड़ते हैं, लिखेंगे limits h tends to zero, अब लिखेंगे एक्स स्क्वायर प्लस के एक्स एच माइनस के टू एक्स प्लस के एक्स एच और प्लस में एच स्क्वायर है ना, एच स्क्वायर माइनस के दो एच और माइनस के एक्स माइनस के एच प्लस में दो। अब इसको तोड़ो, देखो माइनस बाहर है, प्लस है, प्लस माइनस से गुना किए तो माइनस का एक्स स्क्वायर, माइनस माइनस में गुना करेंगे तो प्लस का दो एक्स हो जाएगा, ये मैंने कर दिया। माइनस और माइनस से गुना करेंगे तो प्लस का एक्स, माइनस और प्लस में गुना किए तो माइनस का दो, हमने पूरा गुना कर दिया। अब बटा लगाइए, बटे में एच डाल दीजिए। अब क्या करेंगे, सबको हम काटेंगे जो जो कटने वाला है। देखो ये प्लस के एक्स स्क्वायर है ना, प्लस के एक्स स्क्वायर से ये माइनस के एक्स स्क्वायर कट गया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अब देखो क्या कटने वाला है, ये माइनस का एच और कहीं कुछ कटने वाला है कि नहीं, कटने वाला होगा। माइनस के दो एक्स है इधर, आ इधर प्लस के दो एक्स है, ये कट गया। अब देखो क्या कटने वाला है, यहाँ पे ये माइनस का एक्स है और ये प्लस का एक्स है, ये कट गया। अब क्या कटने वाला है, अब अब क्या करेंगे, एक तरफ लिख ले क्या पूरा, देखो क्या करते हैं, नहीं कटने वाला तो एक तरफ लिख लेते हैं। देखो यहाँ पे ए गो एक्स एच और ए गो एक्स एच कितना हो जाएगा, एक्स एच और एक्स एच, हमारे पास दो गो एक्स एच आ जाएंगे, ये दो गो एक्स एच आ गया, ठीक है। अब यहाँ पे देखो आ, प्लस का, अच्छा प्लस का एच स्क्वायर है, ये एच स्क्वायर है कि गलती से लिखा गया है, नहीं एच स्क्वायर ही है क्या, एच स्क्वायर ही कहाँ से आया भाई, हमने गुना किया था, देखना पड़ेगा, ये एच स्क्वायर नहीं होगा, एच एच से गुना किए थे तब हुआ था एच स्क्वायर क्या, हाँ वो था, ठीक है चलो ठीक है। अब कहीं कटने वाला नहीं है, हम्म माइनस के दो एच, अच्छा लिखते हैं दो एक्स अब प्लस के एच स्क्वायर, ठीक है, माइनस के दो एच माइनस के एच। अच्छा एक देखो बुआ, यहाँ पे एक के साथ ही लिखेंगे, माइनस के दो एच और माइनस के एच, तो माइनस के तीन गो एच लिख सकते हैं, हमने लिख दिया माइनस के तीन गो एच, है ना। यहाँ पे देखो माइनस के दो एच और माइनस के एच, तो माइनस के तीन एच लिख दिया। अब यहाँ पे प्लस के दो और माइनस के दो इधर है, ई प्लस के दो ई माइनस के दो से कैंसिल, वो कट गया, तो अब कुछ नहीं बचा, इतना ही बचा। और बटा में लिखेंगे क्या, h, limits h tends to zero, ठीक है, ये हमने लिखा। अब इसको क्या करेंगे, ऊपर सॉल्व करेंगे, ठीक, इसके ऊपर आप सॉल्व करते इसको लिखेंगे। अच्छा बुआ इसमें लिमिट्स H tends to zero. अब देखो इसमें h यहाँ भी यहाँ भी यहाँ भी h कॉमन ले लो, h कॉमन लेंगे तो क्या बचेगा इधर, टू एक्स बचेगा, है ना, और प्लस में एच स्क्वायर है यहाँ पे देख सकते हो तो h बचेगा। ये मैंने कर दिया। अब माइनस के थ्री एच है तो इसमें केवल और केवल थ्री बचेगा, यानी माइनस के थ्री बचेगा। क्लियर, ये आ गया हमारे पास। अब क्या कर सकते हैं, बटा में एच डाल सकते हैं, तो बटा में एच डाल दिए। अब देखो मेरे भाई एच से एच कैंसिल। अब हम क्या करेंगे, limits h tends to zero है तो जीरो हम जहां जहां एच नजर आएगा वहां हम फिट कर देंगे। तो आइए हम इसको सॉल्व करेंगे, तो टू एक्स प्लस में एच के जगह पे जीरो और माइनस के तीन, तो हमारे पास आंसर क्या आ गया, टू एक्स और माइनस के तीन, ये हमारे पास आंसर निकल करके आ गया। तो देख सकते हैं हमने दूसरा प्रश्न को भी सॉल्व कर लिया एकदम बेहतरीन तरीके से, है ना। तो आइए अब हम क्या करते हैं, अगला प्रश्न लेते हैं। ये अब हम सॉल्व करेंगे प्रश्न क्रमांक तीन, यानी चौथा का तीसरा सवाल, ठीक है। तो चलिए सॉल्व करते हैं। ये हमारे पास दिए गए हैं, इसका हमें अवकलज ज्ञात करना है प्रथम सिद्धांत से, है ना। तो हम कैसे ज्ञात कर सकते हैं, है ना। तो इसको हम क्या करेंगे, सबसे पहले मान लेंगे, तो लिखेंगे माना फंक्शन x बराबर एक बटा में एक्स स्क्वायर, है ना, ये मैंने मान लिया। ओके, फंक्शन मैंने मान लिया। अब हम क्या करेंगे, प्रथम सिद्धांत से लिखेंगे। यहाँ पे लिखते हैं प्रथम सिद्धांत से, सिद्धांत से, ठीक है। तो प्रथम सिद्धांत से बस सूत्र लाओ इधर, ये हमारे पास फॉर्मूला है, ये आपको लिख देना है। चलिए यहाँ पे हम क्या करते हैं, फिट करते हैं। ओके, चलिए <clears throat> क्या दिए गए हैं, limits h tends to zero. अब वो देखो यहाँ पे है क्या दिया गया, f into x plus h, इस पूरे को हम क्या मान लेंगे, x मान लेंगे। क्या मान लेंगे, x मान लेंगे, मतलब x प्लस एच को हम पूरे को क्या मान लेंगे, x मान लेंगे। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, है ना, x के जगह पे, x के जगह पे जहां जहां x नजर आएगा वहां x प्लस एच रखेंगे। तो इस फंक्शन में देखिए एक और बटा में क्या दिया गया है, एक्स स्क्वायर दिया गया है, है ना, एक्स स्क्वायर। तो x के जगह पे क्या लिखेंगे, x प्लस एच, तो x प्लस में हम h लिखेंगे और इसका कर देंगे होल स्क्वायर। ये मैंने कर दिया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अब देखिए सूत्र में माइनस बचा तो माइनस, अब एफ एक्स है तो एफ एक्स के जगह पे ही पूरा देख सकते हैं एक बटा एक्स स्क्वायर हो जाएगा, वही ना माने हुए एक्स स्क्वायर मैंने रख दिया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अब मैंने मान लिया। अब हम क्या करेंगे, बटा में एच बचेगा तो बटा में ये हमने एच नीचे डाल दिया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। एच को हम थोड़ा क्या करते हैं, साइड में इधर लिख देते हैं, ये मैंने लिख दिया। अब देखो मेरे भाई, इन दोनों का एलसीएम ले लो, इन दोनों का एलसीएम ले लोगे तो क्या हमारे पास आएगा, हमारे पास आ जाएगा x प्लस में h का होल स्क्वायर और एक्स स्क्वायर, यही ना एलसीएम आएगा, ये हमारे पास आ गया। अब देखो इससे इसमें भाग देंगे, जब इससे इसमें भाग देंगे तो ये वाला पार्ट इससे कट जाएगा तो बचेगा एक्स स्क्वायर। अब एक्स स्क्वायर में वन से गुना करेंगे तो एक्स स्क्वायर आ जाएगा, ये मैंने कर दिया। माइनस है तो माइनस, ये मैंने कर दिया। अब देखो एक्स स्क्वायर से इसमें भाग देंगे तो एक्स स्क्वायर कटेगा तो बचेगा क्या, एक्स प्लस एच का होल स्क्वायर। तो एक्स प्लस एच का होल स्क्वायर में वन से गुना करेंगे तो क्या होगा, एक्स प्लस में एच के होल स्क्वायर आ जाएंगे। ये आ गए, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। तो ये हमारे पास limits h tends to zero, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अब यहां से क्या करेंगे, इसको खोल देंगे, है ना। चलो ओपन करते हैं। देखो लिखेंगे क्या, limits h tends to zero दिए गए हैं, ये ये वाला लिख लिया। अब एक्स स्क्वायर है तो लिखेंगे एक्स स्क्वायर माइनस, तो माइनस। अब देखो इसको हम तोड़ेंगे, x प्लस एच का होल स्क्वायर क्या होता है उस पर हम तोड़ देंगे इसको। तो आइए तोड़ते हैं, लिखेंगे क्या होता है मेरे भाई, एक्स स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर आप प्लस में एच स्क्वायर यानी a square plus b square आप प्लस टू ए बी यानी टू एक्स एच होता है, तो हमने रख दिया टू एक्स एच और बटा में हमारे पास क्या हो जाएंगे, ये वाला पार्ट जो है ये वाला नीचे आ जाएंगे, यानी एच इंटू एक्स प्लस में एच का होल स्क्वायर और गुने में एक्स स्क्वायर, ये हमारे पास आ गए। अब क्या करेंगे, माइनस को ओपन कर देंगे, मतलब माइनस से गुना कर देंगे सब में। चलो गुना करते हैं, तो limits h tends to zero, ठीक है, ये हमारे पास आ गए। अब क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर तो एक्स स्क्वायर लिखेंगे, इस माइनस सब में गुना करो तो माइनस के एक्स स्क्वायर, माइनस प्लस में गुना करेंगे तो माइनस के एच स्क्वायर और माइनस प्लस में गुना करेंगे तो माइनस के टू एक्स एच हो जाएंगे और बटा में हमारे पास क्या हो जाएगा, ये वाला हम रख देंगे, ठीक है, एच ये है ना, एच इंटू एक्स प्लस में एच का होल स्क्वायर और एक्स स्क्वायर, कटने वाला ये प्लस का एक्स स्क्वायर, ये माइनस का एक्स स्क्वायर, ये कैंसिल, हाँ भाई ये कैंसिल हो गया, कट गया। अब हमारे पास कटने के बाद अब बचा के माइनस के एच स्क्वायर माइनस के टू एक्स एच, तो उसमें हम कॉमन ले लेंगे, है ना, limits h tends to zero, इसमें माइनस का अगर एच कॉमन लेंगे तो बचेगा क्या, एच बचेगा और माइनस माइनस प्लस का इसमें टू एक्स बचेगा, ये हमारे पास आ गया। और बटा में हमारे पास क्या हुआ, एच इंटू एक्स प्लस में एच का होल स्क्वायर और एक्स स्क्वायर, यही ना हुआ। अब यहाँ से क्या करेंगे, यहाँ से देखो h से h cancel, ये कट गया, कट गया ना हमारे पास, तो ये कट गया। अब इसके बाद बचा क्या, लिमिट्स। अच्छा कट तो गया तो हम डायरेक्ट मान फुट, फिट कर, फिट कर दे। देखो एच से एच कैंसिल कर गया, तो जहां जहां एच अब नजर आ रहा है, देख सकते हो ये वाला, जहां जहां एच नजर आएगा वहां जीरो रखेंगे। लिमिट्स ऐसे ही निकालते हैं ना, हमने आपको बताया था। तो एच यहाँ है ना, एच में हम क्या करेंगे, जीरो फिट कर देंगे। तो जीरो ये वाला एच की जगह प्लस में टू एक्स, तो टू एक्स अब बटा में एच तो कैंसिल, ये वाला एक्स है ना, और प्लस में एच की जगह पे जीरो और इसका कर देंगे होल स्क्वायर, और एक्स स्क्वायर है तो एक्स स्क्वायर ये वाला आ गया। अब इसको तोड़ेंगे तो दो एक्स बचेगा ऊपर में और बटा में एक्स स्क्वायर हो जाएंगे। एक्स प्लस जीरो में तो एक्स ही होगा, एक्स का स्क्वायर हो जाएगा, और गुने में ये एक्स स्क्वायर रहेगा। तो एक्स स्क्वायर को क्या लिख सकते हैं, एक्स गुने एक्स तो लिख ही सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। अच्छा माइनस कहीं पे छोड़ दिए, ये वाला माइनस जो आप देख रहे हैं ये हम छोड़ दिए हैं, है ना। ये जो आया निकल करके ये तो माइनस में रहेगा ना इधर आगे, ये वाला माइनस, क्योंकि एच की जगह पे जीरो रखे, प्लस में दो एक्स है तो दो एक्स, ये माइनस कहाँ आ गया, यही ना यहाँ पे छूट गया था, ये रख दिए मैंने, तो ये माइनस नजर आएगा यहाँ पे, वो हो गया। अब यहाँ से काटो, एक्स से एक्स कैंसिल, तो हमारे पास क्या आया, माइनस के दो और बटा में एक्स स्क्वायर और गुने में एगो एक्स बच गया, तो एक्स से एक्स स्क्वायर में गुना करेंगे तो एक्स के पावर क्या होगा, तीन। ये हमारे पास आंसर निकल के आ गया। कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। तो आपने तीसरे प्रश्न को भी बेहतरीन तरीके से सॉल्व कर लिया। हेलो हेलो, है ना, फंस गया था, सॉल्व कर लिया ना। चलिए अब हम क्या करते हैं, आइए अगला प्रश्न लेते हैं। आइए अब हम क्या करते हैं भाई, चौथा का चौथा क्वेश्चन हम देखते हैं। मतलब इसको अब हम क्या करेंगे, सॉल्व करने वाला है एकदम बेहतरीन तरीके से, ठीक है। तो पहले हम क्या करेंगे, मान लेंगे, यहाँ पे लिखेंगे कि माना, माना फंक्शन x, क्या मान ले, ये x plus में वन और बटा में x minus में वन, हमने मान लिया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। तो लिखेंगे प्रथम सिद्धांत से, लिखेंगे अब प्रथम सिद्धांत से, सिद्धांत से, प्रथम सिद्धांत से, ठीक है। ये मैंने लिख दिया प्रथम सिद्धांत से, तो ये हमारे पास प्रथम सिद्धांत का फॉर्मूला आ जाओ मेरे भाई, इसमें हम फिट कर देंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। चलिए यहां पे क्या लिखेंगे, लिमिट्स है ना, h tends to ज़ीरो। अब देखो x प्लस एच है ना, इसको x मान लो, तो जहां जहां यहाँ पे x है वहां वहां x प्लस एच आपको डालना होगा। तो आइए हम डालते हैं, है ना, लिखेंगे x है तो x के जगह पे x प्लस एच डालेंगे, तो डालते हैं x प्लस में h, इस x के जगह पे x प्लस एच डाल दिए, प्लस में वन है तो वन हमने लिख लिया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत, बटा बटा लगाइए। उसके बाद x माइनस वन है तो x के जगह पे x प्लस एच, तो हम रख देते हैं x और प्लस में h, मैंने रख दिया x के जगह माइनस वन तो माइनस वन, ये मैंने क्लियर कर दिया, ये मैंने रख दिया। अब बचा माइनस, ये वाला माइनस सूत्र में माइनस, अब बचा एफ एक्स, तो एफ एक्स हमारे पास क्या है, एक्स प्लस वन बटे में एक्स माइनस वन, तो वही रख देंगे एक्स प्लस में वन और बटे में एक्स माइनस में वन, ये मैंने कर दिया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। और बटा में एच है तो बटा में एच लिख दीजिए, हमने एच लिख दिया, ये वाला एच। अब यहीं से सॉल्व कर लेते हैं बढ़िया से, इन दोनों का एलसीएम लेंगे तो क्या होगा हमारे पास, इन दोनों का जब एलसीएम लेंगे तो x प्लस में h है ना और माइनस के वन, ठीक है, इंटू एक्स माइनस में वन हो जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अब देखो इससे इसमें भाग देंगे तो ये बोला पूरा कट जाएगा तो x माइनस वन बचेगा। अब x माइनस वन से इसमें गुना हो जाएंगे तो गुना कर देते हैं, x माइनस वन में गुना कर देंगे क्या, x plus h plus one में, ठीक है, हमने गुना में रूप में लिख दिया यहाँ पे। अब ये आ गया माइनस, तो माइनस, अब इससे इससे ये कट जाएगा तो बचेगा ये, है ना, और इसको हम क्या कर देंगे, इससे गुना, यानी x प्लस वन से सभी में क्या कर देंगे, गुना कर देंगे। तो चलो गुना करते हैं, x प्लस एच और माइनस में वन, ये आ गया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अब ये आ गया, अब इसको तोड़ना पड़ेगा, देखना ध्यान से, गुना करो सबसे पहले, तो x से इस सभी में गुना करो पहले, टेढ़ हो गया लगता है, चलो <clears throat> गुना करते इधर से ही, ये लिख देना limits h tends to zero, इधर भी <clears throat> limits h tends to zero, दिख रहा है, दिख रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे लिखना शुरू करते हैं। देखो भाई, x से x में गुना करेंगे तो एक्स स्क्वायर हुआ, अब x से h में गुना करेंगे तो प्लस का एक्स एच होगा, है ना। अब x से प्लस वन में गुना करेंगे तो प्लस का x हो जाएगा, ये मैंने कर दिया। माइनस वन से x में गुना करेंगे तो माइनस का x होगा, माइनस वन से h में गुना किए तो माइनस का h होगा, माइनस वन से माइनस प्लस वन में गुना करेंगे तो माइनस का वन होगा। ये मैंने पूरा गुना कर दिया। अब देखो ये पहले माइनस लगाना है, दोनों को एक के साथ तोड़ रहे हैं, इस बात को ध्यान रखना।
हम क्या करने वाले हैं, x प्लस वन से गुना कर देंगे इस सब में, है ना, और माइनस वाला भी हम गुना कर देंगे ताकि ये ब्रैकेट टूट जाएगा। तो माइनस वाला तोड़ेंगे तो देखना जो प्लस होगा वो माइनस में हो जाएगा, जो माइनस होगा वो प्लस में हो जाएगा। आप इलेवेंथ के स्टूडेंट हैं, एक साथ दो कैलकुलेशन करना सीखो, दिमाग में लाना। देखो पहले x से x में गुना करेंगे तो क्या होगा, एक्स स्क्वायर हो जाएगा, लेकिन ये प्लस का होगा, लेकिन आगे माइनस है तो प्लस और माइनस से गुना किए तो माइनस का हो गया। देखो गुना कर दिए। अब x से h में गुना करेंगे तो क्या होगा, एक्स एच होगा, क्या चीज का, प्लस का, लेकिन ये माइनस वाला तोड़ रहे हैं तो माइनस प्लस में गुना करेंगे तो क्या होगा, माइनस का एक्स एच हो जाएगा। ठीक है, अब मैंने गुना कर दिया, x से माइनस वन में गुना करेंगे तो माइनस का वन होगा, क्या होगा, माइनस का वन, मतलब सॉरी x से वन में गुना करेंगे तो माइनस का x होगा, लेकिन यहाँ माइनस है तो इस माइनस माइनस से गुना करेंगे तो प्लस का हो जाएगा। ठीक है, अब ये मैंने गुना कर दिया, अब वन से सभी में गुना करो, वन से एक्स में गुना करेंगे तो क्या होगा, वन से एक्स में गुना करेंगे तो एक्स ही होगा, लेकिन प्लस का एक्स होगा, लेकिन यहाँ माइनस माइनस प्लस में गुना करेंगे तो माइनस। वन से एच में गुना करेंगे तो क्या होगा, प्लस का एच होगा, लेकिन उस प्लस और माइनस से गुना करेंगे तो माइनस। देखो इस वाला माइनस से डायरेक्ट सब खोल रहे हैं। अब देखो एक से माइनस में वन में गुना करेंगे तो क्या होगा, एक से माइनस वन में गुना करेंगे तो माइनस का वन होगा, लेकिन ई माइनस तोड़ रहे हैं तो माइनस और माइनस से गुना करेंगे तो प्लस। ठीक है, ये मैंने पूरा गुना कर दिया। अब नीचे भी, नीचे भी कर सकते हैं गुना, कोई दिक्कत नहीं है, नहीं तो रहने देते हैं, क्या दिक्कत है, रहने देते हैं, गुना नहीं तोड़ेंगे नहीं नीचे वाले को। H इंटू एक्स प्लस में एच और माइनस के वन और इंटू एक्स माइनस में वन आ गया। अब कटने वाला क्या क्या है वो देखो ध्यान से। चलो देखो यहाँ एक्स स्क्वायर है प्लस का, तो यहाँ एक्स स्क्वायर माइनस का, यहाँ एक्स एच है प्लस का, तो यहाँ एक्स एच है माइनस का। अब देखो यहाँ प्लस का एक्स है तो यहाँ माइनस का एक्स है, ठीक है, कट गया। यहाँ माइनस का एच, यहाँ भी माइनस का एच है, वो तो प्लस नहीं है तो नहीं कट रहा है। अब नहीं कटेगा तो क्या करेंगे, ले आएंगे एक साथ, है ना। तो चलो इधर हम निकालते हैं, लिखेंगे limits h tends to zero. क्या क्या बचा, यहाँ से सब कट गया, ये माइनस का एच बचा, माइनस के एगो एच और माइनस के एगो एच, तब माइनस के दो गो एच, ठीक है। हाँ यहाँ देखो ई माइनस के एगो एच आ ई माइनस के एगो एच, तब माइनस के दो गो एच है ना, ई माइनस का वन आ ई प्लस का वन कट गया, हाँ भाई कट गया। अब देखो ई प्लस का एक्स है इधर माइनस का एक्स, ये तो कटिए रहा है, तो कटिए गया पूरा रे बलैया के, तो मतलब माइनस के दो गो एच आ गया। चलो अब बटा में क्या बचा हमारे पास, इसमें h इंटू X प्लस में h माइनस में वन बचा और इधर हो गया x माइनस में वन आ गया। अब कटने वाला क्या है देखो ध्यान से, ई एच से ई एच कैंसिल, तो माइनस दो ऊपर गया। अब h टेंड्स टू ज़ीरो, जहां जहां h नजर आए वहां जीरो रख दो, तो हम यहाँ पे रख देंगे माइनस के दो और बटा में, चलिए हम इसमें मान रखते हैं x और प्लस के h के जगह पे क्या रखेंगे जीरो और माइनस के वन। ये देखो h टेंड्स टू जीरो मतलब h के जगह पे जीरो रखना है, हमने जीरो रख दिया। अब इधर x माइनस में वन है तो वन मैंने कर दिया। तो हमारे पास क्या नजर आएंगे, हमारे पास नजर आएंगे माइनस के दो है ना, और बटा में जीरो तो कहानी खत्म, तो ये हो जाएंगे x माइनस में वन आ जाएंगे और नीचे भी हमारे पास x माइनस के वन आ जाएंगे, क्योंकि जीरो कहानी खत्म, तो x माइनस वन। अब इसको क्या लिख सकते हैं, माइनस के दो और बटे में x minus one x minus दो, दो को सिंपल है, आपको पता है कि ए गुने ए क्या होता है, ए स्क्वायर हो जाता है। तो सिंपल सी बात, पूरे को ए मानेंगे, इस पूरे को ए मानेंगे, मतलब x माइनस में वन का होल स्क्वायर हो जाएगा, सिंपल। तो ये हमारे पास आंसर निकल करके आ गए। तो आपने चौथे प्रश्न को भी बेहतरीन तरीके से सॉल्व कर लिया, ठीक है, ये आंसर आ गए। आइए अब हम क्या करते हैं, पांचवा लेते हैं। आइए अब हम क्या करते हैं, प्रश्न क्रमांक पांच को सॉल्व करते हैं। फलन ये दिए गए हैं कि x बटे में x के पावर 100 बटे में 100 प्लस में x के पावर निन्यानवे बटे में निन्यानवे प्लस डॉट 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 ऐसे करके प्लस x के पावर दो बटे में दो और प्लस में x प्लस वन, ऐसे दिए गए हैं हमारे पास फलन। तो फंक्शन हमारे पास यानी एफ एक्स दे रखा है, क्या दे रखा है हमारे पास कि x, अच्छा सिद्ध क्या करना है सबसे पहले ये दिए गए हैं, तो सिद्ध कीजिए कि एफ डैश वन बराबर सौ एफ डैश जीरो के है, देखते हैं होता है कि नहीं, यानी ये सिद्ध करना है। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं सिद्ध करना है, सिद्ध करना है। क्या आपको सिद्ध करना है मेरे भाई, वो सिद्ध करना है एफ डैश, एफ डैश का मतलब कि एक बार अवकलज ये हुआ बराबर में सौ एफ डैश और यहाँ पे जीरो, बहुत सिंपल है, ठीक है। ये हमारे पास आ गया, क्या ये इसके बराबर आता है? तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये इस साइड को, इसको हम क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे इस साइड बायां है तो लेफ्ट हैंड साइड, और इस साइड हमारे इसको हम बोलते हैं राइट हैंड साइड। तो लेफ्ट हैंड साइड भी निकाल लेंगे, राइट हैंड साइड भी निकाल लेंगे, अगर दोनों का मान एक जैसा है तो सिद्ध हो जाएगा। तो हम निकालेंगे कैसे, पहले हमको दिया गया फलन यानी फंक्शन दिया गया है x बराबर क्या दिया गया देख लो, x के पावर एक सौ है ना, और बट्टे में एक सौ प्लस में x के पावर निन्यानवे और बटे में कितना, निन्यानवे, ठीक है। अब प्लस में डॉट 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 प्लस में एक्स स्क्वायर और बटा में दो प्लस में एक्स और प्लस में वन, ऐसे करके दिए गए हैं। तब सबसे पहले हम इसको हम कैसे तोड़ सकते हैं। अच्छा, अगर आपको कहे कि x के पावर सौ है, है ना, अब बटे में एक सौ है, इसको किस तरीके से लिख सकते हैं? इसको आप ऐसे लिख सकते हैं कि एक आप बटा में एक सौ लिख सकते हैं और गुने में x के पावर सौ, आप ऐसे लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं, क्योंकि x के पावर सौ में गुना, सॉरी ये हाँ ठीक है, x के पावर सौ से वन में गुना करेंगे तो x के पावर सौ ही होगा और बटे में सौ, मतलब इस चीज को ऐसे आप लिख सकते हैं। लिख सकते हैं कि नहीं? बिल्कुल लिख सकते हैं। तो आप क्या करें, आप इसको ऐसे लिख दो कि एक बटा में एक सौ आप लिख लो, हमने लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अब बच क्या गया आपके पास, एक बटा सौ लिख दिए, जैसे कि इसी को ना हमने तोड़ा, एक गुने में सौ और गुने में x के पावर सौ है ना, तो एक बटा सौ हमने पहले लिख दिया, अब बच गया x के पावर सौ। x के पावर सौ मतलब क्या नजर आ रहा है, आप ई जब देखिए x के पावर n जो है, ये सूत्र से हम आपको दर्शा रहे हैं, x के पावर n जो है ये तो अवकलज है, वही बात है, f डैश जो आप लिखे थे ना वही अवकलज हुआ, ठीक है, f डैश पहले बाद में लिखेंगे, इसको पहले तोड़ते हैं, ठीक है, वही हुआ। तो हम क्या करते हैं, जैसे ये वाला पर फिट करेंगे, n के जगह पे क्या ले सकते हैं, सौ ले सकते हैं, तो n कहाँ पे सामने आ जाएगा, यानी सौ सामने आ जाएगा, और x के पावर n माइनस वन, तो n के जगह पे तो सौ रखेंगे, तो सौ में से घटाएंगे एक से, तो हमारे पास कितना आ जाएगा, सौ और x के पावर कितना, निन्यानवे आ जाएंगे, यही ना आएंगे। तो आपने क्या किया, एक बटा तो सौ लिख लिया, अब बाकी बच गया क्या हमारे पास, एक बटा सौ तो यहाँ पे लिख लिए। अब इसको जो तोड़े x के पावर सौ को तो इतना आया है, तो वो हम लिख लेंगे, तो गुने में सौ और x के पावर कितना हमारे पास आ जाएंगे, निन्यानवे, हमने निन्यानवे लिख दिया। उसी तरीके से सब एक साथ लिखते चलना है। प्लस में क्या लिखेंगे भाई, एक बटा में अब निन्यानवे लिख सकते इसको, निन्यानवे, और सामने आ जाएंगे गुने में निन्यानवे, और x के पावर एक पॉइंट कम कर दो, निन्यानवे से तो कितना होगा, अंठानवे, तो अंठानवे आ जाएंगे। इसी तरीके से plus dot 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 plus करते चलो, है ना, सबको तोड़ देना तो इसी टूटेगा, इतना ही आएगा, इसको भी तोड़ेंगे तो। अब x, x बटे दो है तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं कि एक बटा में दो गुने में दो के पावर दो एन, या एक्स के पावर क्या लिख सकते हैं, एक, एक लिखो या ना लिखो छिपा ही रहता है, ठीक है, लिख दो प्लस में एक्स प्लस वन, ठीक है, ये मैंने कर दिया। अब इसको काटेंगे तो काटो, सौ से सौ कैंसिल, देख सकते हो, सौ से सौ कैंसिल कट गया तो x के पावर निन्यानवे आएगा, निन्यानवे से निन्यानवे कैंसिल तो x के पावर अंठानवे, अब दो से दो कैंसिल तो x के पावर वन आएगा, ठीक है। तो हमारे पास कितना आ गया, यहाँ पे आ गया है, कितना आ गया कि x के पावर निन्यानवे, निन्यानवे और प्लस में x के पावर इधर कितना अंठानवे, ये आ गया। आप प्लस डॉट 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 ऐसे करते करते x के पावर एक तो एक ही लिखते हैं, तो इसको एक लिखने की जरूरत नहीं, आप प्लस में ये वन है तो वन लिख दो, क्लियर। ये हमारे पास आ गया। आप कहोगे सर x के पावर एक तो ई हुआ तो ई एक्स का है नहीं लिखे, नहीं लिखे कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि x दो बार लिखने से कोई फायदा नहीं है, ये आप लिख दिए डायरेक्ट यहीं पे, ये हमारे पास आ गया। अब ये आ गया ना, तो इसी में आप फिट करेंगे एल एच एस लेके आर एच एस लेकर के। एल एच एस लिखेंगे तो जैसे कि आप एल एच एस है, पहले एल एच एस लिख लो, एल एच एस, ठीक है। क्या दिया गया है, F dash one, F dash मतलब एक बार अवकलज। तो आप देखें ये वन बीच में है, मतलब ये एक्स के जगह पे है, तो जहां जहां एक्स है वहां वहां वन रखेंगे, तो एक्स के जगह पे, इस एक्स के जगह पे वन और बट पावर में निन्यानवे तो निन्यानवे हमने रख दिया, प्लस में एक्स के जगह पे वन और पावर में, अरे निन्यानवे किसे हो गया, ये अंठानवे ना होगा, सॉरी, ये यहाँ पे देखो अंठानवे है, हमने मिस्टेक से कर दिया है ना। तो ये एक्स के पावर, एक्स के जगह पे वन रखेंगे और पावर में अंठानवे कर देंगे, plus dot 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 x है, एक्स यानी वन और प्लस में वन, ठीक है, ये हमारे पास आ गए। तो देखो मेरे भाई ध्यान से कि एक के पावर निन्यानवे प्लस एक के पावर अंठानवे प्लस में ऐसे डॉट डॉट करते एक के पावर संतानवे, एक के पावर कितना हमारे पास मतलब छियानवे, पंचानवे, ऐसे करते करते एक तक चल जाएगा, एक के पावर एक तक चल जाएगा। तो इतने में अगर सबको तोड़ेंगे, अगर आपको कहेगी एक के पावर निन्यानवे कितना हुआ, यानी एक को निन्यानवे बार गुना तो एक ही आएगा, एक के पावर अंठानवे मतलब एक को अंठानवे बार गुना तो एक ही आएगा, है कि ना। और उसी तरीके से आपको एक के पावर संतानवे, एक के पावर छियानवे, एक के पावर पंचानवे, ऐसे जाता जाएगा एक के पावर एक तक, है ना। तो यहाँ से यहाँ तक कितना आएगा सबको जब लास्ट में हम गुना करके, जैसे हम गुना करके या जोड़ेंगे तो कितना होगा, तो सब में एक ही एक देगा, तो टोटल निन्यानवे तक जाएगा, मतलब आपको निन्यानवे मिलेंगे। और प्लस में जो लास्ट में एक था हमें देख सकते हैं यहाँ पे, वो एक जुटेगा, तो यही प्लस का एक जो है ये जुट जाएगा प्लस के एक में। तो हमारे पास क्या नजर आएंगे, एफ डैश वन जो आएंगे वो आएंगे हमारे पास एक सौ, यानी बराबर में सौ आ जाएंगे। तो हमारे पास देख सकते हैं कि लेफ्ट हैंड से हमारे पास एक सौ प्राप्त हुए। अब हम क्या करेंगे, राइट हैंड से देखेंगे। चलिए अब हम क्या करते हैं, राइट हैंड से, right hand R H S, राइट हैंड साइड से। तो अब हम क्या करेंगे, राइट हैंड साइड में सौ दिया गया है, एक सौ दिया गया है, मतलब एक सौ से गुना करके एफ डैश जीरो पर निकालना है, मतलब एक्स के जगह पर जहां भी रहेगा वहां जीरो हम फिट करेंगे। तो किस में फिट करेंगे, ये जो आप देख रहे हैं इसमें एक्स के पावर निन्यानवे, मतलब अब करना है आपको जीरो के पावर निन्यानवे, आप प्लस में एक्स के पावर अंठानवे, मतलब जीरो के पावर अंठानवे, ऐसे करते चले जाना है। और अंत में फिर एक्स के पावर जो आपको करना है, एक्स के जगह पे कितना जीरो, जीरो के पावर एक लिखने से कोई मतलब नहीं, आप प्लस में आपको एक कर देना है, ठीक है, यही ना है। तो ये हमने कर दिया, अब कोई दिक्कत नहीं दिक्कत मेरे भाई। अब यहां से देखो क्या होगा मेरे भाई, जैसे कि अब यहाँ पे लिखेंगे सौ, देखो यहाँ पे गुना के रूप में कह रहा है, तो एफ डैश जीरो कितना निकलेगा, अरे जीरो के पावर निन्यानवे, जीरो के पावर अंठानवे, ऐसे ही करते करते चला जाएगा तो कितना आएगा हमारे पास, अंत में जीरो आएगा और जीरो प्लस में एक आएगा, यही ना आएगा। तो हमारे पास कितना आ जाएगा, सौ, जीरो एक जोड़ेंगे तो एक और गुना में सौ से गुना करेंगे तो सौ आ जाएंगे, मतलब एक सौ आएंगे, ये भी एफ डैश जीरो भी हमारे पास कितना सौ आएंगे, तो यहाँ भी सौ और यहाँ भी सौ आ गया। तो हम कह सकते हैं कि अतः, अतः राइट हैंड साइड इक्वल है लेफ्ट हैंड साइड के, ठीक है, प्रूफ। आई होप कि समझ गया क्वेश्चन। तो इस वीडियो में मात्र पांच ही क्वेश्चन हमने सॉल्व किया है, आगे अब छः से लेकर के जो दस तक है वो पार्ट टू में आपको मिलेंगे, ठीक है। धन्यवाद दोस्तों।